Assalamu alaikum dear learners and welcome in the topic number 14 which is about feeding your entrepreneurial fire. यानी एजेंडा इस वीडियो का यह है कि हम इसमें डिस्कस करेंगे कि आपको आ, कितने मल्टीपल सोर्सेज से मोटिवेशन मिल सकती है या आइडिया मिल सकता है कि आप एक एंटरप्रेन्योर बन जाएं। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहला पॉइंट तो यही है कि आप जिस एनवायरनमेंट में रहते हैं, जिस इकोनॉमी में रहते हैं, वो इकोनॉमी और उसके इकोनॉमिक इंडिकेटर्स आपको बहुत ज़्यादा आइडियाज़ दे सकते हैं for your entrepreneurial fire. For example, लोगों की परचेजिंग पावर क्या है। फॉर एग्जाम्पल, इस वक्त आपके मुल्क में इन्फ्लेशन चल रहा है, इस वक्त आपके जो बैंक्स हैं वो कितने परसेंट के ऊपर बिजनेस बिजनेस के लोन्स दे रहे हैं। इसी तरह मार्केट के अंदर इस वक्त प्राइस का कंपटीशन क्या चल रहा है, कौन सी इंडस्ट्री एक्सेल कर रही है, किस इंडस्ट्री को टैक्स रिबेट्स मिल रहे हैं, कितनी ऐसी जो है दूसरे मुल्कों की गवर्नमेंट्स हैं जो आपकी गवर्नमेंट से कोई ना कोई ट्रीटी साइन कर रही है। जिस तरह आजकल हमारे यहाँ सी पैक को बहुत अहमियत हासिल है और लोग अभी से ये सोच रहे हैं कि उन्होंने ग्वादर में जाके और बलूचिस्तान में जाके किन किन बिजनेसेस में इन्वेस्टमेंट करनी है। ये तमाम इकोनॉमिक इंडिकेटर और और उसके साथ साथ चूँकि अब आप through internet and through social media एक ग्लोबल सिटीज़न बन चुके हैं, सो इर्द गिर्द दूसरे मुल्कों के अंदर भी जो हालात व वाक़यात हो रहे हैं वहाँ से भी आपको मुख्तलिफ आइडियाज़ मिल जाते हैं कि आप अपना कौन सा बिजनेस कर सकते हैं। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके डेमोग्राफिकल फैक्टर्स, और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल होते हैं। डेमोग्राफिकल फैक्टर्स में हम क्या कुछ देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास यंगस्टर्स कितने हैं, आपके पास माइनॉरिटी कितनी है, क्या आजकल जो एक बहुत रुझान है वर्किंग कपल्स का वो भी है, अर्बनाइजेशन बहुत ज़्यादा हो रही है, बड़ी अनप्लान्ड हो रही है ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर, पार्ट टाइम Entrepreneurship है, होम बेस्ड Entrepreneurship आप देख रहे हैं। ये तमाम डेमोग्राफिक्स जो हैं, ये तमाम डेमोग्राफिक आपको कोई ना कोई सोर्स दे रहे होते हैं कि जिससे आप आइडिया जनरेट कर रहे हो, आपकी एंटरप्रेन्योरियल फायर को फ्यूल मिल रहा होता है। जितने भी इस वक्त पाकिस्तान की कंसेंसस के मुताबिक एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन 25 साल से कम है। अब इन 25 साल से कम लोगों को जॉब्स भी चाहिए। अब कितनी ही फर्म्स जॉब क्रिएट कर सकती हैं, सो why not कि फिर ये जॉब सीकर्स के बजाय जॉब क्रिएटर्स बने। यंगस्टर्स की अपनी नीड्स हैं, उनका अपना लाइफस्टाइल है, माइनॉरिटीज़ की अपनी नीड्स हैं, उनके अपने त्यौहार हैं। फिर जो वर्किंग कपल अर्बन एरियाज़ में बहुत ज़्यादा देखने में आते हैं, ये वर्किंग कपल्स की अपनी नीड्स हैं, राइट? सो ये वर्किंग कपल्स भी इकट्ठे मिल के काम कर रहे हैं।
अर्बनाइजेशन की वजह से ये हो रहा है कि वो बहुत से लोग जो पहले अंडर प्रिविलेज एरियाज़ में थे वो प्रॉब्लम्स को ज़्यादा करीब से देख कर आए होते हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग बेहतर होती है। तो जब वो शहरों में आते हैं तो उनके पास ज़्यादा बेहतर आइडियाज़ होते हैं। लाइक वाइज इन्फ्लेशन जो कि बहुत बढ़ गई है, लाइफस्टाइल बहुत इम्प्रूव हो गया है, इसलिए लोग अब जॉब्स के साथ साथ कहीं ना कहीं कोई साइड बिजनेसेस भी ज़रूर कर रहे होते हैं। ख़वातीन अपने घरों में काम कर रही हैं, जिसको हम होम बेस्ड Entrepreneurship कह रहे हैं। ये सारी डेमोग्राफिक्स भी आपके एंटरप्रेन्योरियल फायर के लिए बहुत बेहतरीन फ्यूल है। फिर उसके बाद यूनिवर्सिटीज़ और इंक्यूबेशन सेंटर्स और गवर्नमेंट की सपोर्ट ने भी बेसिकली बहुत से लोगों का रुझान इस तरफ कर दिया है। यूनिवर्सिटीज़, जिस तरह हम आपको Entrepreneurship का कोर्स पढ़ा रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ मास्टर्स और एम फिल और एम एस की डिग्रीज़ करवा रही हैं। यूनिवर्सिटीज़ अब इंडस्ट्रीज़ के साथ लिंकेजेस डेवलप कर रही हैं, इंक्यूबेशन सेंटर्स बन गए हैं। अब आपके पास एक बिजनेस आइडिया है, आप यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट नहीं भी हैं, आप बिजनेस आइडिया अपने इंक्यूबेशन सेंटर में पिच करते हैं, यूनिवर्सिटी को पसंद आता है, आप उनके इंक्यूबेशन सेंटर ज्वाइन कर लेते हैं और वो आपको पूरी सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं कि आप अपने बिजनेस आइडिया को इम्प्रूव कर सकें, उसको डेवलप कर सकें। इसके अलावा एक सर्विस इकॉनमी की तरफ बहुत रुझान गया है। सर्विस इकॉनमी का मतलब है कि अब सर्विसेज ज़्यादा दी जा रही हैं। आपने देखा होगा ऑनलाइन बिजनेसेस क्या ऑफ़र कर रहे हैं, वो सर्विस ही ऑफ़र कर रहे हैं। आप जॉब पर हैं, आप घर से बाहर निकल के ख़रीदारी नहीं कर सकते, आप ऑनलाइन जाइए, चीज़ पसंद कीजिए, ऑर्डर प्लेस करें और चीज़ आपके दरवाजे पर आ जाएगी। It's a service. Uber and Careem, आप कहीं जाना चाहते हैं, आपके पास गाड़ी नहीं है, आप अपने स्मार्टफोन से जो है वो टैक्सी बुक कराइए, टैक्सी आपके दरवाजे पर होगी। सो एग्रीकल्चर, मैन्युफैक्चरिंग, इन तमाम चीज़ों के बाद अब आजकल का जो रुझान बहुत ज़्यादा है वो है सर्विस इकॉनमी की तरफ। और इस सर्विस इकॉनमी शिफ्ट की वजह से एंटरप्रेन्योर्स को बहुत से और नए आइडियाज़ आए हैं। फिर आ जाती है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट। इस वक्त जो हम जिस एक रेवोल्यूशन के अंदर है, ठीक है ना, मशीन रेवोल्यूशन के अंदर है, रोबोटिक्स हम देख रहे हैं बहुत ज़्यादा हैं, इसकी वजह से बहुत से आइडियाज़ आते हैं। फॉर एग्जांपल जापान की एक डेमोग्राफिक है कि वहाँ पर ओल्ड एज लोग बहुत ज़्यादा हैं because उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत ज़्यादा है। यंगस्टर्स जो हैं वो अपने बुज़ुर्गों का ख्याल नहीं रख पा रहे क्योंकि वो इकॉनमी के अंदर जाके अपने अपने जो है पार्ट अपना प्ले कर रहे हैं। सो why not कि वो रोबोटिक नर्सेज बना रहे हैं जो उन बुज़ुर्गों का ख्याल रख सकें। अब ये आइडिया सिर्फ इसलिए आया because वहाँ पे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है। ना होता, यानी कि टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस ना होती तो ये आइडिया भी ना आता। फिर एक बात होती है सेल्फ अकम्पलिशमेंट। आपने अभी रिसेंटली देखी होगी, लिस्ट निकली है लोगों के जो दुनिया के अमीर तरीन लोग थे और जो सेल्फ मेड अमीर तरीन लोग हैं, ये वही थे जिन्होंने स्क्रैच से अपना बिजनेस शुरू किया और आज उनका बिजनेस पूरी दुनिया में फैला हुआ है।
ये सेल्फ मोटिवेशन, ये सेल्फ ग्रेटिफिकेशन, ये आपका जो एक इत्मीनान होता है कि आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ किया है अपने लिए और दूसरों के लिए, ये भी आपकी एंटरप्रेन्योरियल फायर होती है। फिर बहुत से एंटरप्रेन्योर्स की कुछ पर्सनल रीजंस भी होती हैं, बहुत पर्सनल टच होता है। किसी का बेटा बीमार था, उसको अच्छी सर्विस नहीं मिली, उसने एक अपना हॉस्पिटल ओपन कर लिया। किसी को कोई एक इवेंट में कोई प्रॉब्लम आई, बहुत से ऐसे लोग हैं जो कैंसर पेशेंट थे, कैंसर से जंग कर रहे थे और बाद में उन्होंने अपनी कंसल्टेंसी एक फर्म खोली जो जितने भी कैंसर पेशेंट्स हैं उनकी हेल्प करते हैं। आपका एंटरप्रेन्योर बनने का कोई बहुत पर्सनल रीज़न भी हो सकता है और एट the end जो आप सब जानते हैं, ये ई कॉमर्स का ज़माना है, वर्ल्ड वाइड वेब का ज़माना है। हमारे पास कई बिजनेस मॉडल्स तो सिर्फ और सिर्फ इस वक्त इंटरनेट के ऊपर, आपके फेसबुक के ऊपर, आपके ट्विटर और इंस्टाग्राम के ऊपर उनका पूरा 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 बिजनेस मॉडल जो है वो चल रहा होता है, बिजनेसेस चल रहे होते हैं। आपकी एंटरप्रेन्योरियल फायर क्या है ये डिपेंड करता है कि आप कहाँ रहते हैं, आपका एनवायरनमेंट क्या है, आप किस एज में हैं, आप बेसिकली ज़िंदगी में करना क्या चाहते हैं और आपकी पर्सनल रीजंस क्या हैं। चूँकि हर एक की पर्सनल रीज़न डिफरेंट होती है, सो आइए हम अब कुछ एंटरप्रेन्योर से पूछते हैं कि उनकी एंटरप्रेन्योरियल फायर जो है उनको मोटिवेशन किन सोर्सेज से मिल रही है।
मैंने बहुत अर्सा पहले पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने जो आपको सलाहियतें दी हों उसका इस्तेमाल ना करना कुफरान नेमत है। और अगर अल्लाह ताला ने मेरे में कुछ सलाहियत दी है तो वो सलाहियत मैं अब अपने लिए इस्तेमाल नहीं करता हूँ, वो मैं अपने एम्प्लॉयीज़ के लिए इस्तेमाल करता हूँ, अपने माशरे के लिए इस्तेमाल करता हूँ, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के अंदर इंटरवीन करने की कोशिश करता हूँ। अगर आपने अपनी कश्ती ऊंची करनी हो तो समुंदर का पानी ऊंचा करना पड़ता है, और समुंदर का पानी तभी ऊंचा होता है जब हम सब मिल के उसके ऊपर मेहनत करेंगे और अपने मुल्क की पॉलिसियाँ ठीक करवाएंगे। तो मेरी मोटिवेशन अब ये है कि मैं इस किसी तरह से अपनी ज़ात से बाहर निकल के इस मुल्क के लिए भी कुछ कर सकूँ।